चलो बेटा चैप्टर का नाम लिखो सारे बच्चे, line and angles. Line and angles लिखने के बाद सबसे पहली जो हेडिंग डालोगे वो लिखोगे एडजेसेंट angles क्या होते हैं, इसकी डेफिनेशन लिखो, जल्दी लिखो तो बेटा।
सर आपने ग्रुप में भी तो अपलोड कर दिया ना?
अभी नहीं बेटा, अभी नहीं, अभी तुम बस मेरे पास अभी अभी आए हैं, अब ग्रुप पे हो जाएंगे अपलोड। डेफिनेशन लिख ली बेटा। अब एक चीज देखो क्या कहता है ये, कहता है कि अगर कोई एक रे है stand on a line, then the adjacent angle so form are supplementary. Supplementary का मीनिंग क्या होता है बेटा?
सर दो एंगल जिनका सम 180
180 डिग्री हो जाए, है ना। तो कैसे कोई बच्चा बना के दिखाओ नोटबुक में, कैसे बनाओगे, बनाओ।
सर कोई भी।
देखो अगर हम लोग इस डेफिनेशन पे जाएं, इस पे ना जाएं, पहले समझना। अगर कोई तुमसे पूछता है कि एडजेसेंट एंगल क्या है, तो ये तो ऐसे भी हो सकते हैं। मान ले बेटा मैंने एक, एक बनाया ऐसे, एक कर दिया ये, सपोज ये है तुम्हारा ओ पॉइंट, ये है ए, ये है तुम्हारा बी, और मैंने ये बना दिया सी, ठीक है। अगर मैं इस एंगल की और इस एंगल की बात करूं तो ये दोनों के दोनों बीच वाली जो रो है, दोनों के एडजेसेंट एंगल है बेटा, है ना, दोनों। तो यहां से तो मैं ये लिख सकता हूं कि angle B O C and angle A O C, ये दोनों के दोनों कैसे हैं बेटा? अच्छा एक चीज तो ये समझ में आ गई, लेकिन यहाँ पे कुछ और भी मैंने लिखा है। अगर कोई एक स्ट्रेट लाइन है बेटा, यहाँ की जो डेफिनेशन है वो ये कहती है कि अगर मान ले बेटा एक स्ट्रेट लाइन है, ठीक है, इस स्ट्रेट लाइन पे मैं एक ऐसे एक लाइन ड्रॉ कर दी, सपोज ये था ए, ये था बी और ये था तुम्हारा सी। अब मेरे को बता बेटा ये एंगल और ये एंगल, इन दोनों का सम क्या होगा? 180 होगा, ये तो सबको पता है। और क्या ये दोनों एंगल एडजेसेंट एंगल हैं या नहीं है? हैं, बिल्कुल है ना। तो वो वही डेफिनेशन लिखी है। अब यहाँ से एक चीज और समझना कि देखो एडजेसेंट एंगल हमें इनसे लेना देना नहीं है, ये कोई नहीं जानना चाह रहा है, हमसे ये वाली की जरूरत पड़ती है जब स्ट्रेट लाइन पे होते हैं तब। अगर मान ले बेटा दो एंगल का सम, दो एंगल का सम 180 हो रहा है, तो क्या ये एक स्ट्रेट लाइन है, ये कह सकते हैं? बिल्कुल कह सकते हैं। अच्छा, और अगर दो एंगल का सम मेरा 189 है तो एक तो स्ट्रेट लाइन कह सकते हैं। और अगर हमारे पास में मान लो पहले से ही स्ट्रेट लाइन दे रखी है तो हम क्या बोल सकते हैं कि दोनों एंगल का सम कितना आना चाहिए, 180। इसीलिए लिखा है या तो मेरे पास में सप्लीमेंट्री होते हैं और उसका कन्वर्स, कन्वर्स का मतलब है उसका उल्टा भी प्रूव हो सकता है। सप्लीमेंट्री का मीनिंग बेटा 180, अगर एक लाइन पे दो एंगल बनेंगे तो एक लाइन पे बनेंगे तो पक्का 180 होंगे, और अगर किसी एंगल का सम 180 बन रहा है दो एंगल का सम, तो पक्का क्या होगी, लाइन होगी, लाइन होगी, लाइन होगी। ये लिख लो बेटा, ये लिख लो, हम लोगों को इस पे ज्यादा फोकस करना है। अगर इसका भी मैं नाम लिखना चाहूं कुछ तो लिखूंगा नीचे वाले को angle A A O C plus angle B O C equal to कितना होगा बेटा? 180 डिग्री। लिख लो इसको अच्छे से, जल्दी लिखो। इसका एक नाम और होता है, वो किसी कोई बच्चा बताएगा? इसका एक नाम और होता है कुछ, अगर स्ट्रेट लाइन पे दो एंगल का सम 180 है, इसको बेटा हम लीनियर एंगल भी बोलते हैं, लीनियर पेयर भी बोलते हैं ना, तो इसको हम लीनियर पेयर भी कह सकते हैं। इसको और क्या कह सकते हैं बेटा? लीनियर पेयर कह सकते हैं। लिख लो अच्छे से। अगर ये तो सिक्स में पढ़ा होगा, सिक्स में कि सेवेंथ में? चलो लिखो बेटा, हेडिंग लिखो, वर्टिकली अपोजिट angles क्या होते हैं। बड़ा आसान है। अगर मान ले बेटा एक लाइन मैंने ये बनाई, ये लाइन है ए बी, और एक लाइन मैंने बना दी सी डी, एक लाइन मैंने बना दी बेटा सी डी, तो ये वाला जो एंगल है, ये एंगल इस एंगल के इक्वल होगा, होगा कि नहीं होगा? ये वर्टिकली अपोजिट एंगल होते हैं। ऐसे ही ये वाला जो एंगल है, ये वाला, ये एंगल बेटा इस एंगल के इक्वल होगा, ये भी वर्टिकली अपोजिट एंगल है। तो मैं लिख सकता हूँ एंगल, बीच वाले पॉइंट को ओ नाम लिख दे रहा हूँ, angle A O C equal to angle B O D, ये है vertically opposite angle, B O A लिख दिया, वैसे पूरा ही लिखना है ना, वर्टिकली अपोजिट angles. अच्छा, ऐसे मैं दूसरा भी लिख सकता हूँ, angle A O D, A O D equal to होगा एंगल सी ओ बी या बी ओ सी, बात एक ही है, ये भी वर्टिकली अपोजिट एंगल है। और वर्टिकली अपोजिट एंगल सारे के इक्वल होते हैं। दो स्ट्रेट लाइन अगर आपस में कट कर रहे हैं तो वही जो एंगल बनते हैं ना आमने सामने बेटा, वो वर्टिकली अपोजिट एंगल हो जाते हैं और उनकी वैल्यू एग्जैक्ट सेम भी होती है। अब नेक्स्ट हेडिंग डालो बेटा, parallel lines and a tranversal line. ये इसका ऐसा कहानी होती है, मान ले बेटा मैंने एक लाइन ये बनाई और एक लाइन मैंने ये बना दी, ये लाइन थी ए बी और मैंने एक लाइन ड्रॉ करी, ये लाइन है सी डी। उसके बाद मैंने एक ऐसी लाइन ड्रॉ कर दी, इसका नाम मैंने लिख दिया पी क्यू। पी क्यू, ये जो पी क्यू लाइन है ये tranversal line है। एक मिनट सारे बच्चे सुन लो, सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। इस लाइन की कुछ कुछ खासियत ये होती है, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, ये दोनों एंगल का सम बेटा 180 डिग्री होता है। इन दोनों का सम को क्या होते हैं, ये को इंटीरियर एंगल बन जाते हैं ना बेटा, तो इन दोनों एंगल का सम 180 डिग्री होता है। मैं यहाँ पे पॉइंट लिख दे रहा हूँ, एंगल, कुछ नाम लिख दें बेटा यहाँ पे, क्या एम लिख दें, ये एम है, ये एम है, यहाँ पे एन लिख दो, एम एन। तो ये दो एंगल है, इन दोनों का सम, चलो तुम्हें, चलो इस बच्चे की बात मान लेते, बहुत दिन से कोई बात नहीं मानी गई इसकी। Angle one, angle one plus angle two, इन दोनों का सम कितना होगा बच्चा, 180 डिग्री होगा। और ये हैं क्या दोनों के दोनों
लीनियर।
को इंटीरियर
देख रहे, कुछ कुछ भी बोल रहा बेटा, को इंटीरियर angles हैं बेटा, को इंटीरियर angles हैं, है ना।
को इंटीरियर
अच्छा, क्योंकि ये tranversal line होती है, जो अगर ये लाइन तुमने ड्रॉ करी तो इन दोनों का सम 180। अच्छा एक बात होता बेटा, सेम तरीके से ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, इन दोनों का सम कितना होगा? ये भी 180 डिग्री होगा, है ना। अच्छा और सुनो, अगर मैं मान लो ये एंगल 3 है, ये एंगल 4 है, तो एंगल 3 प्लस एंगल 4 इक्वल टू 180 होगा। आगे सुनो, ये जो ऊपर एंगल है ये वाला, ये एंगल क्या एंगल 2 के इक्वल होगा कि नहीं होगा? क्या रीजन दोगे उसका?
को करस्पॉन्डिंग
करस्पॉन्डिंग एंगल होगा। अगर ये एंगल 2 है तो ये ऊपर वाला भी एंगल बेटा 2 होगा ही होगा। समझ में आ रहा है? अच्छा, एंगल 2 और एंगल 3 आपस में इक्वल होंगे कि नहीं होंगे? क्यों? वर्टिकली अपोजिट एंगल होंगे। अच्छा, एंगल 4 होगा तो इधर भी एंगल 4 होगा, ये एंगल 2 है तो इधर भी एंगल 2 है। अगर ये एंगल यहाँ पे मान लो 3 है तो यहाँ कितना होगा?
थ्री
ये भी एंगल 3 हो जाएगा। ये कंसेप्ट थोड़ा बहुत समझ में आ रहा है कि मैं लिख दूं अच्छे से? बताओ बेटा,
सर वन और फोर
इसमें बहुत कुछ हो जाएगा। और एंगल 1 एंगल 4 के इक्वल होगा, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल बन जाएगा, है ना। मैं यहाँ पे लिखूं एंगल जो 1 होगा, एंगल 1 इक्वल टू बन जाएगा तुम्हारा एंगल 4।
Alternate interior.
और कौन सा लिखें? अगर मैं लिखना चाहूँ, चलो इसका नाम ही चेंज कर देता हूँ, रुको, इसका नाम लिख देता हूँ कुछ और। मैंने लिखा 1 2 3 4, मैंने इसको सपोज 5 लिख दिया और इसको मैंने नीचे वाले को 6 लिख दिया, इसको मैंने 7 लिख दिया, इसको मैंने 8 लिख दिया, लिख सकते हैं, है ना। तो अब क्या लिखेंगे हम लोग, लिख सकते हैं एंगल 2 बेटा एंगल 5 के इक्वल होगा, एंगल 2 एंगल 5 के, इसका रीजन क्या होगा? करस्पॉन्डिंग एंगल। बहुत गहरी सांस ले रहे बेटा, क्या सोच रहे? ठीक है। अच्छा ऐसे ही अगर मैं बोलूं एंगल 2 एंगल 7 के इक्वल है, चलो लिख तो चुके, बार बार क्यों लिखो, एंगल 2 एंगल 7 ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल हो जाएंगे, या vertically, sorry vertically opposite angle हो जाएंगे, ठीक है। चलो इतना लिख लो बहुत है, बाकी समझ में तो आ ही गया है ना। ये अंग्रेजी भी लिख लो बेटा, अंग्रेजी में क्या कहता है ध्यान से पढ़ो, ये कहता है corresponding angles are equal and उनका कन्वर्स भी इक्वल है, मतलब कन्वर्स भी ट्रू होता है। अगर करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल हैं, करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल हैं तो पक्का ये दोनों लाइन कैसी हैं, parallel हैं, ठीक है। अच्छा आगे सुनो, आगे सुनो, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल इक्वल होते हैं और उनका उल्टा, अगर किसी के ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल इक्वल हो जाए, जैसे ये वाला एंगल है ये इसके इक्वल हो जाए, ये इसके इक्वल हो जाए, तो ये लाइन ये लाइन आपस में कैसी हो जाएंगी, parallel हो जाएंगी।
Interior angle on the same side of the tranversal line are supplementary. Supplementary का मीनिंग क्या होता है? सम 180। तो इन दोनों का सम 1 और 2 का सम कितना होगा बेटा? 180, मैंने लिखा भी है। ऐसे ही एंगल 3 और 4 का सम कितना होगा? 180, मैंने लिखा भी है। ठीक है, चलो एक काम करो, जल्दी से लिख दो, बढ़िया से लिख दो बेटा। आगे बढ़े, जल्दी करो, बहुत देर हो गई। अब रुको बेटा, इतना लिखा, आगे बढ़े। चलो इसके बाद में ये लिखो बेटा, लीनियर पेयर angles. एक बार हम लोग लिख चुके हैं, फिर से लिख लो। लीनियर पेयर एंगल में सम कितना होता है बेटा?
Sir one eighty.
180 डिग्री होता है, अभी तो पढ़ा ही था। अगर ये ए है, यहाँ पे बी है, यहाँ से मैंने एक लाइन ड्रॉ करी, ये सपोज है सी, ये ओ पॉइंट है, इन दोनों का सम कितना हो जाएगा बच्चा?
One eighty.
180 डिग्री लिख लो। Angle A O C plus angle B O C equal to 180 degree. Linear pair होते हैं, लीनियर पेयर में दोनों एंगल का सम 180 हो जाता है। आगे लिखें बेटा।
Sir एक और चीज भी तो होती है सर, वो दोनों एडजेसेंट होते हैं।
हाँ बेटा होते हैं, सेम बात हो गई बच्चा। नेक्स्ट लिखो बेटा, exterior angle of a triangle. अच्छा ये पता है exterior angle of a triangle क्या होता है सीन? अगर मान ले बेटा तुम्हारे पास एक ट्रायंगल है एबीसी, एबीसी ट्रायंगल है, मैंने इसको ऐसे बढ़ा दिया, ठीक है, ये एंगल है ए, ये है बी, ये है सी। ये जो एंगल होगा, सपोज इसको,
इसका सर, सर दो तरीके हैं निकालने के।
ये जो एंगल होगा बाहर वाला, बाहर वाला एंगल वो अपोजिट दो एंगल के सम के इक्वल होगा, होगा कि नहीं होगा? हम लोग लिख सकते हैं एंगल ए सी डी जो होगा बेटा ये इक्वल टू होगा एंगल, इसको लिखो तो इसको लिख सकते हो B A C, B A C, और इसको क्या लिख सकते हो ए बी सी या फिर सी बी ए। चलो मैं ए बी सी लिख देता हूँ। ये होता है एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी, ये बीच में प्लस साइन है बेटा, ए बी सी। ये एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी हर जगह लग जाएगी, जैसे मैंने अभी वहां लगाई है ऐसे ही बेटा अगर मान ले मैं यहाँ लगाता हूँ, मैंने इसको बढ़ा दिया ऐसे, ठीक है। अब मेरे को बताओ ये वाला जो एंगल होगा वो किसके इक्वल होगा, तो तुम बोलोगे एंगल ए प्लस ये वाला एंगल, एक्सटीरियर एंगल हो गया ना बेटा। एक्सटीरियर एंगल हमेशा इक्वल टू होगा, exterior angle of a triangle is equal to the sum of the corresponding two interior opposite angle. तो मेरे को बताओ ये वाला जो एंगल है, ये वाला, ये किसके इक्वल होगा? तुम बोलोगे सर अगर मैं इसका छोटा-छोटा नाम लिख देता हूँ, इस एंगल का नाम लिख दिया मैंने ए, इसका नाम लिख दिया बी, इसका नाम सपोज लिख दिया मैंने सी, तो मेरे को बताओ ये बाहर वाला एंगल किसके इक्वल आएगा? बोलो ए प्लस सी।
Eighty degree minus
ऐसे ही ये बाहर वाला एंगल ए प्लस बी, ठीक है। ऐसे करो बेटा, जल्दी करो।
sir.
अच्छा ऐसे एक चीज बताओ, अगर मान ले बेटा मैंने इस लाइन को बढ़ा दिया, ठीक, अब मेरे को बताओ ये वाला एंगल किसके इक्वल होगा? ये वाला जो एंगल बाहर जा रहा ना, एक्सटीरियर एंगल, ये अपोजिट, बस इसको छोड़ दो, बाकी के अपोजिट एंगल के अपोजिट इंटीरियर एंगल के सम के इक्वल हो जाएगा बी प्लस सी। समझ में आ गया? अगर मैं इसकी बात कर रहा हूं तो बस बी वाला छोड़ दो, ए प्लस बी के। ऐसे ही अगर बच्चा मैं इसको बढ़ा दूं, लो मैंने इसको बढ़ा दिया, तो ये वाला एंगल किसके इक्वल होगा बोलो? तो तुम बस इसको छोड़, इसको बस गायब कर लो, ए प्लस बी के इक्वल होगा। समझ में आ गया? अच्छे से आ गया? चलो जल्दी कर लो, मैं यहाँ लिख भी दे रहा हूं, यहाँ पे लिखने की कोई जरूरत है? कोई जरूरत नहीं है। नेक्स्ट देखो, अच्छा नेक्स्ट में हम लोग एनसीईआरटी एक्सरसाइज करना स्टार्ट कर रहे हैं।